सो गाइज आज का ये जो वीडियो है ना, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ना binance पे अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं और अपने अकाउंट को कैसे फुल वेरीफाई कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं ना कि उनको ना हमेशा से मेरे कमेंट में ये देखने को मिलते रहता है, जब भी कोई crypto earning website, crypto earning application की बात आती है ना, तो वो लोग ज़रूर ये बोलते हैं कि मैम मेरे को binance पे अकाउंट बनाना सिखाओ, क्योंकि मेरा जो अकाउंट है ना वो तो मैं बना चुका हूँ, लेकिन अकाउंट जो है ना मेरा वो वेरीफाई नहीं हो पा रहा है। तो आज इस वीडियो में ना मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप कैसे binance पे अकाउंट बनाएंगे और अपने अकाउंट को कैसे वेरीफाई करेंगे और आप अपने binance का जो भी क्रिप्टो वैलेट एड्रेस होती है ना वो कहां से लेकर के आएंगे, ठीक है। अब देखो गाइज, आप लोग ना अगर आपके पास binance अकाउंट नहीं है ना तो आप बना ही लेना। मेरी तरफ से ये छोटा सा आप लोगों के लिए मैं रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगी, क्योंकि आपको पता है ना कि binance यानी कि जो cryptocurrency होती है ना उसकी काफ़ी ज़्यादा जो है ना अभी सभी चीज़ें ट्रेंडिंग में चल रही है। अब तो अर्निंग एप्लीकेशन पे भी ना आपको cryptocurrency में ना विड्रॉल करने की जो ऑप्शन है ना वो देखने को मिल रही है। पहले बहुत ही ज़्यादा पेटीएम या फिर फ़ोन पे बैंक अकाउंट, लेकिन अभी जितने भी अर्निंग वाले वेबसाइट हैं, अर्निंग वाले वर्क है, अब वहाँ पे आप लोगों को क्रिप्टो अर्निंग विड्रॉल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना जो कि अपने किसी भी क्रिप्टो पे ना अपना अकाउंट नहीं बनाए रहते हैं, उसके कारण से या तो वो लोग ज्वाइन करना छोड़ देते हैं, यानी कि वेबसाइट पे अर्निंग करने के बारे में नहीं सोचते हैं, और वो लोग सोचते हैं कि दूसरा वीडियो आया मैं पेटीएम में विड्रॉल कर लूँ, ठीक है। तो इस तरह नहीं चलेगा गाइज। अभी आने वाले समय में ना आपको सिर्फ क्रिप्टो के ऊपर ही ना जो अर्निंग वेबसाइट है, अर्निंग एप्लीकेशन है, उन सारे चीज़ों के ऊपर आपको जो है ना यानी कि वर्क मिलने वाली है, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर बना लीजिए क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। अब चलिए गाइज हम लोग इस वीडियो को ना कर लेते हैं शुरू। आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगी, इस वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक कीजिएगा, इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहूँगी। ये जो आप लोग फ़ोन देख रहे हो ना, ये टोटल जो फ़ोन है ना ये पाँच फ़ोन है, ठीक है। और इस फ़ोन का गिव अवे हम लोग इस चैनल पर अनाउंसमेंट कर चुके हैं। ये जो फ़ोन है ना काफ़ी बढ़िया फ़ोन है, जो कि रियलमी का सी थर्टी थ्री फ़ोन है, ठीक है। और ये जो फ़ोन है ना, एक मैं इसका अनबॉक्सिंग भी कर चुकी हूँ, यानी कि गाइस देखो इस गिव अवे का ना यानी कि अनाउंसमेंट हो चुका है, यानी कि कैसे ज्वाइन करनी है। अगर आप लोग भी इस गिव अवे में पार्टिसिपेट लेकर के इस फोन को विन करना चाहते हो ना, तो आप लोगों को मैं यहाँ पे बताना चाहूंगी कि कैसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। सिर्फ एक मिनट में ना आप लोग इस गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हो और इस फोन को विन करने का ना काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी आप लोग पा सकते हो, क्योंकि मैंने इस फोन का गिव अवे जो है ना आप ही लोगों के लिए किया हुआ है, ठीक है। तो आप ज़रूर से ज़रूर इस गिव अवे में ज्वाइन करना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज देखो इस गिव अवे का जो डिटेल है ना वो मैं आपको बताना चाहूंगी। आप अपने मोबाइल फोन में गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर देना, ठीक है। और जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च करनी होगी ten pro dot in. अब ये जो देख रहे हो ना सेम यही गूगल पे सर्च करना। अब जैसे सर्च करोगे तो फर्स्ट नंबर पे आपको टेन प्रो डॉट इन का ऑप्शन आएगा, तो उस पर क्लिक करना।
अब क्लिक करते ही ना आपके सामने सबसे ऊपर देखो यहाँ पे आ गया है कि इंटर टू विन, ठीक है, give away enter to win. तो आप लोग उस पर क्लिक कर देना। आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पे जो डिटेल है ना कि कैसे आपको इस फ़ोन को ना विन करने के लिए कैसे आपको पार्टिसिपेट लेनी है, सारा जो डिटेल है ना वो मिल जाएगी। तो ज़रूर से ज़रूर जा करके आप लोग पार्टिसिपेट कर ही लो, ठीक है। अब चलो हम लोग इस वीडियो को ना कर लेते हैं शुरू।
चलिए गाइज हम लोग ये सीख लेते हैं कि binance पे अकाउंट कैसे बनानी है, ठीक है। देखो गाइज आप लोग ना इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना, क्योंकि अगर आप लोग स्टेप बाय स्टेप नहीं देखोगे तो आपका binance में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको करना क्या है ना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगी, ठीक है। आप लोग पहले इस इस यानी कि इस एप्लीकेशन को ना इंस्टॉल कर लेना अपने मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। और जैसे आप लोग इस यानी कि एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं ना, यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट कर लेता, फाइनली यहाँ पे डाउनलोड एप्लीकेशन हो जाएगा ना, तो आपको यहाँ पे इसको ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये जो binance एप्लीकेशन है आपके मोबाइल फ़ोन में ओपन हो जाएगा। तो देखो आप लोग जब फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो ना अपने मोबाइल फ़ोन में, तो यहाँ पे जो है ना आपके सामने आता है sign up and get get hundred USDT trading fee rebate, ठीक है। इसका क्या मतलब है वो मैं आपको कुछ बाद यानी कि कुछ देर के बाद बताऊंगी। पहले आप लोगों को अकाउंट कैसे क्रिएट करनी है वो समझो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लिखा है ना कि साइन अप विथ ईमेल और फोन, तो आप अगर इसमें अपना अकाउंट बनाना चाहते हो या फिर अपने ईमेल अकाउंट डाल के या फिर अपना फ़ोन नंबर डाल के, ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, अपने हिसाब से अपना अकाउंट बना सकते हो। तो चलो यहाँ पे मैं क्या करूंगी ना, अपना फ़ोन नंबर ही डाल करके यहाँ पे क्या करती हूँ, यहाँ पे मैं क्रिएट अकाउंट करती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल देना। अगर आपको अपने ईमेल अकाउंट से बनानी है ना तो अपना ईमेल अकाउंट यहाँ पे डाल देना, पासवर्ड डाल देना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रेफरल आईडी जो है ना, यहाँ पे रेफरल आईडी अगर आप लोग मेरा यूज़ कर लेते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में अपना रेफरल आईडी लिंक दूंगी, नंबर दूंगी, ठीक है, या फिर स्क्रीन पे शो कर रहा है ये वाला रेफरल आईडी, आप लोग मेरा कोड यूज करोगे तो आपको एक डॉलर ना फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग यूज कर लेना। अब जैसे आप लोग यूज करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को क्रिएट पर्सनल अकाउंट पे क्लिक करना होगा। तो चलो मैं फटाफट से मैं ना अपने मोबाइल नंबर से ही क्या करती हूँ, यहाँ पे आ, अपना नंबर डाल देती हूँ और यहाँ पे पासवर्ड सेट कर लेती हूँ और अपना रेफरल आईडी आपको दिख रहा है यही वाला यूज़ कर लेना। तो चलो यहाँ पे मैं फटाफट से क्या करती हूँ, यहाँ पे फिलअप कर देती हूँ। तो यहाँ पे जैसे आप लोग अपना नेक्स्ट प्रोसेस करोगे ना, तो यहाँ पे बस का एक चित्र यहाँ पे आपको दिखेगा, जहाँ जहाँ भी बस है ना उस पे उस पे आप लोग क्लिक कर देना, ठीक है। तो देखो मैं बस पे क्लिक करूंगी और वेरीफाई पे मैं क्लिक करूंगी, तो यहाँ पे अब जो है ना ये सक्सेस हो चुका है। अब आपके नंबर पे ना, या फिर देखो आपने अगर मोबाइल नंबर यूज किया है ना तो उस पर ओटीपी जाएगा, ठीक है। और अगर आपने ईमेल यूज किया है ना तो ओटीपी जाएगा, तो ओटीपी आपको यहाँ पे देख करके क्या करना है, लिखना है। तो चलो यहाँ पे मैं फटाफट से ओटीपी यहाँ पे देख के डाल देती हूँ।
तो यहाँ पे ना देखो, यहाँ पे मैं ओटीपी डाल दूंगी, ठीक है। आपने मेल किया, मेल यूज किया है ना जीमेल, तो जीमेल पे आएगा, नंबर यूज किया है तो नंबर पे आएगा, ठीक है। अब उसके बाद से आप लोग यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना। अब देखो गाइज, यहाँ पे हम लोग जो है ना फाइनली अपना यानी कि binance पे अकाउंट तो ओपन कर चुके हैं, लेकिन अब यहाँ पे गाइज देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे करनी है, ठीक है। देखो नोटिस यहाँ पे आ चुकी है, the current network certificate is not secure and has been disable, it is recommend to switch. तो आप लोग यहाँ पे ट्रस्ट पे क्या करना, पहले क्लिक कर देना। अब जैसे आप लोग यहाँ पे ट्रस्ट पे क्लिक करोगे ना गाइस, तो यहाँ पे आपका जो binance का अकाउंट है ये कुछ देर में प्रोसेस होके यहाँ पे इसका जो है ना इंटरफेस ओपन होगा, ठीक। तो आपको यहाँ पे पहले ये जो है ना अभी प्रोसेसिंग हो रहा है तब तक वेट करना होगा। बैक करोगे तो आपका अकाउंट फिर से ये हो जाएगा, तो वेट कर लेना, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये प्रोसेसिंग जैसे डन हो जाता है ना, तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, ठीक है। अब देखो verify your identification to enjoy your Binance journey, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लिखा है ना कि create account, you have completed your registration, यानी कि इस पे ग्रीन टिक लग चुका है, यानी कि ये हंड्रेड परसेंट हम लोग अपना अकाउंट जो है ना वो क्रिएट कर चुके हैं। अब सेकेंड चीज जो है ना अकाउंट वेरिफिकेशन है, जो कि बहुत सारे लोग यहीं पे मतलब पेंडिंग में रह जाते हैं और इसकी वजह से उनका binance अकाउंट नहीं खुल पाता है और वो मतलब जो भी वेबसाइट है अर्निंग एप्लीकेशन वहां से पैसे नहीं विड्रॉल कर पाते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे वेरीफाई नाउ का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है ना, तो आपको वेरीफाई नाउ पे क्लिक करना होता है, ठीक है। अब अकाउंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस आप लोग मेन से अच्छे से समझो। अब यहाँ पे आपका जो कंट्री है ना, आप भारत से हो तो भारत यहाँ पे चूज कर लेना। अब देखो यहाँ पे लिखा है personal information, government issue ID, licence check, ठीक है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है ना, पहले कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना जो गवर्नमेंट आईडी है ना वो डालना है, ठीक है। अब पैन आधार जो भी है ना आपके पास वो सारा चीज डाल सकते हो। तो देखो यहाँ पे फुल नेम जो है ना यहाँ पे डाल देना, और जो आपके डॉक्यूमेंट पे जो डेट ऑफ बर्थ है ना वही वाला डेट ऑफ बर्थ डालना, ठीक है। अब आपका नेम है कुछ भी और आपने डेट ऑफ बर्थ डाल दिया कुछ भी, तो वो नहीं चलेगा, क्योंकि आपके पैन और आधार कार्ड का जो डेट ऑफ बर्थ है ना वो सेम मिलना चाहिए, ठीक है गाइज। अगर सेम नहीं मिलेगा तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा, आपका अकाउंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो पैन आधार पे जो भी आपका है ना सेम डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। तो चलो यहाँ पे मैं फटाफट से अपना नेम डाल देती हूँ और डेट ऑफ बर्थ अपना पैन कार्ड आधार कार्ड पे देख करके यहाँ पे फटाफट से डाल देती हूँ। मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के क्या करूंगी, फटाक से यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगी, ठीक है। अब देखिए गाइज यहाँ पे फुल एड्रेस आ रहा है। फुल एड्रेस का मतलब आपके जो पैन कार्ड आधार कार्ड पे जो फुल एड्रेस है ना वो डालोगे, अपने एरिया का पिन कोड डालोगे, सिटी कौन से सिटी में रहते हो वो डालोगे, पैन कार्ड का जो दस डिजिट नंबर रहता है वो डाल के यहाँ पे कंटिन्यू करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग अपना फिलअप कर देना अपने डॉक्यूमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे मैं अपना फिलअप कर लेती हूँ और आगे का प्रोसेस मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना फुल डिटेल डाल के कंटिन्यू पे फटाक से यहाँ पे मैं क्लिक करूंगी, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो गाइज, यहाँ पे आ चुका है कि the processing is यहाँ पे हो चुकी है, ठीक है।
अब आ चुकी है अपनी दूसरी वेरिफिकेशन करने की बारी। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि अगर आपके पास इन चारों में से कोई एक डॉक्यूमेंट अवेलेबल है तो आप इस पे से क्या करें, टिक करें और उसका जो भी डिटेल है डालें, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ID card Aadhaar upload image, यानी कि हम लोगों को अब आधार कार्ड का जो फोटो है ना उसके साथ यहाँ पे ट्राई करना है। अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि सभी के साथ ना ये वाला प्रॉब्लम हो रही है, जो नंबर वन स्टेप है ना वो नहीं ले पा रहा है, तो आप तीसरे स्टेप पे आप लोग कंटिन्यू करना, ठीक है। तीसरे स्टेप पे क्लिक कर देना और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों के सामने यहाँ पे नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, तो आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे गाइस देखिए, जैसे आप लोग कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड का जो फोटो है ना कुछ इस तरह से आपको खींचना होगा, ठीक है। तो मैं क्या करूंगी ना, अपने सामने आधार कार्ड रखूंगी और चलो यहाँ पे मैं फोटो खींच करके यहाँ पे क्या करती हूँ, पहले आधार कार्ड का फोटो खींच करके यहाँ पे मैं अपलोड करूंगी, ठीक है। सो यहाँ पे गाइस देखिए मैं क्या की ना, अपने आधार कार्ड को यहाँ पे मैं फोटो में खींच ली और खींचने के बाद मैं क्या की, यहाँ पे आपको करना क्या है ना, एकदम साफ सुथरा फोटो खींच करके आपको यहाँ पे क्या करनी है, आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देनी है, ठीक है। अब देखो बैक साइड का बताया जा रहा है कि आधार कार्ड का जो बैक साइड है ना वो डालिए, ठीक है। तो आधार कार्ड का जो फ्रंट रहता है और बैक रहता है, तो फ्रंट का तो मैं एक बार डाल दी, अब यहाँ पे मैं बैक का चलिए यहाँ पे खींच करके क्या करती हूँ, डालती हूँ, ठीक है। और अब यहाँ पे मैं अपने पीछे का जो आधार कार्ड का जो फोटो होता है ना वो ले चुकी हूँ, तो मैं यहाँ पे दोनों लेने के बाद क्या करूंगी, यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगी। अब देखो डॉक्यूमेंट अपलोडेड का ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। तो हम लोगों का जो आधार कार्ड का फ्रंट और बैक फोटो है दोनों अपलोड हो चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब जैसे हम लोग कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे ना, तो अब यहाँ पे देख सकते हो कि अब अपना तीसरा जो वेरिफिकेशन है वो हो चुका है शुरू, ठीक है। अब ये तीसरा वेरिफिकेशन क्या होता है वो पहले समझो। इस वेरिफिकेशन का नाम है फेशियल वेरिफिकेशन, ठीक है। फेशियल वेरिफिकेशन का मतलब ये है कि आपको ना अपने फेस को ना ऐसे घुमा घुमा करके क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना फेशियल फेस का वेरिफिकेशन कराना है, जो कि काफी ज्यादा मैंडेटरी होता है। अब देखो अगर आप लोग अपने फेस का वेरिफिकेशन कर रहे हो, लाइव कैमरा इसी में आपको मिलेगा और आपको अपने फेस का वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको क्या क्या अवॉइड करना है, आपको कोई कैप नहीं पहननी है अपने सर पे, यानी कि कोई कैप टोपी नहीं पहननी है, आपको कोई चश्मा नहीं पहननी है अपने आंखों में, ठीक है। और यहाँ पे अवॉइड यूजिंग फिल्टर, आपको कोई भी फिल्टर यूज नहीं करना है जब आप लोग यहाँ पे अपने फेस को वेरिफिकेशन कर रहे हो तो, ठीक है। अब देखो यूज इनफ लाइटिंग, आपको ना इनफ लाइटिंग यूज करना है, यानी कि आपको ना मतलब 50-60 बॉल मतलब जला करके अपने फेस को ना वेरीफाई नहीं करना है, इससे आपका फेस जो है ना बहुत ज्यादा डार्क लाइट में दिखेगा, तो उससे आपका फेस वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। और बहुत लोगों को ये करने नहीं आता है, तो ये चार चीज को आप लोग अवॉइड कर देना, ठीक है। तो चलो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे फेस वेरिफिकेशन पे मैं क्लिक करूंगी, ठीक है गाइज। तो यहाँ पे मैं फेस वेरिफिकेशन पे जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करूंगी ना, चलो यहाँ पे मैं फेस वेरिफिकेशन पे क्लिक करती हूँ। अब देखो मेरा ऊपर का ये दिख रहा है, तो मैं ना अभी अपना फेस नहीं दिखाऊंगी क्योंकि अभी मेरा फेस मैं आपको नहीं दिखा सकती हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूंगी ना, अभी अपने फेस को देखो, आपको मैं पहले दिखाना चाहूंगी, ये ब्लू कलर का टिक देख रहे हो, ये वाला, तो आपको अपने जैसे सेल्फी आप लोग लेते हो ना, तो सेल्फी के जैसे आपको अपने फेस पे अपने अपने जो यानी कि फेस है ना उसको घुमा नचाना है, ठीक है। धीरे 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 नचाना है, और जैसे जैसे नचाओगे ना तो ये जो है ना ये ये ब्लू कलर का लाइन ये पूरा भर जाएगा, भर जाएगा, भर जाएगा, और आपका फेस वेरिफिकेशन यहाँ पे होता है, ठीक है। और आपको आंख भी घुमाना है, अपना मुंह भी हिलाना है, ठीक है। मतलब ऐसा है कि आप ताक रहे हो, आप जीवित इंसान हो, ठीक है। आंख को ब्लिंक करना है, अपने अपने मतलब फेस को ऐसे ऐसे गोलकार में घुमाना है, ठीक है। तो चलो मैं अभी फेस वेरिफिकेशन करती हूँ यहाँ पे, और करके आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाती हूँ। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो कि अभी जो है ना मैं अपना फेस को वेरीफाई कर चुकी हूँ, ठीक है। देखो फे, फेस वेरिफिकेशन डन हो चुका है। तो मैं अब यहाँ पे क्या करूंगी, क्लोज पे क्लिक करूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे अब देख सकते हैं कि अपना जो binance है, यानी कि यहाँ पे हम लोगों को कुछ यहाँ पे अलर्ट के लिए दी जाती है, जैसे कि स्कैम के लिए, ठीक है। अगर कोई binance के तरफ से कॉल करता है तो आपको उसमें कुछ नहीं ट्रस्ट करना है, ठीक है। तो अभी हम लोगों को देखो गॉट it पे क्लिक करना है। अब हम लोग जो है ना यहाँ पे वेरीफाई आइडेंटिटी, देखो यहाँ पे आया वेरीफाई आइडेंटिटी, तो हम लोग एक बार वेरीफाई आइडेंटिटी पे क्लिक करेंगे और अपना जो आइडेंटिटी देखेंगे ना कि अपना आइडेंटिटी जो है ना वो वेरीफाई हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो लिखा है कि वेरीफाई यानी कि account verification your account is few minute, ठीक है। तो हम लोग इस पे एक बार क्लिक करके देख लेते हैं। अभी अपना अकाउंट जो है ना वो मतलब वेरीफाई हो चुका है। तो अभी हम लोग गो टू होम पेज पे क्लिक करेंगे। अब अपना देखो binance का अकाउंट यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो इसको ना हम लोग क्या करेंगे, पहले यहाँ पे देखो पोर्टफोलियो है, सर्विस है, ट्रेड है, मार्केट है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पहले क्या करेंगे, इसको डार्क मोड में ओपन करेंगे। तो ये जो अपने प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है ना, तो इस पे क्लिक करेंगे हम लोग, ठीक है। अब जैसे इस पे हम लोग क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है नेक्स्ट का ऑप्शन, तो हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो हम लोगों को अपने binance को ना प्रो प्रो वर्जन में यूज करना है, ठीक है। तो प्रो वर्जन में यूज करने के लिए हम लोगों को देखो ये ऑप्शन मिलता है प्रो का, ठीक है। तो अगर मैं इसको प्रो करूँ ना तो अभी ये प्रो नहीं होने वाली है। अभी हम लोगों को यहाँ पे रेगुलर का ऑप्शन है, अभी हम लोग रेगुलर पे क्लिक करेंगे और स्विच इनटू प्रो प्रो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब इससे होता क्या है ना कि अपना वैलेट सारा ऑप्शन दिखता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे स्विच इनटू प्रो में क्लिक कर देंगे। अब देखो अब अपना अकाउंट जो है ना प्रो मोड में ओपन हो चुका है। प्रो मोड का मतलब क्या होता है, चलो वो मैं आपको बताती हूँ। अब जैसे कि देखो यहाँ पे हम लोग बैक करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे बैक करूंगी ना तो यहाँ पे पहले देख लेती हूँ, यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करके, क्योंकि यहाँ पे जो है ना थोड़ा सा मेरे को अभी ये जानना ज़रूरी है। देखो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी गाइज, अभी अपना जो प्रोफाइल है वो पेंडिंग में है, ठीक है। यानी कि 24 से लेकर के 48 घंटे के बाद ना अपना प्रोफाइल यहाँ पे सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। अगर मैं इस पर आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन पे क्लिक करके दिखाऊँ ना तो अभी ये पेंडिंग में है, ठीक है। मतलब चौबीस से अड़तालीस घंटा में देखो यहाँ पे अभी रिव्यू में है, यानी कि अपना जो है ना यानी कि रिव्यू your application, ठीक है। रिक्वेस्ट लग चुका है और एक दिन का समय लगता है। और ये अभी अपना जो है ना यानी कि हम लोग यानी कि अपना जो रिव्यू डन हो जाएगा ना तो हम लोग बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे अकाउंट लिमिट जो है ना पचास के यूएसडीटी डेली, क्रिप्टो लिमिट, ठीक है, अनलिमिटेड है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है। तो हम लोगों को अपना अकाउंट मतलब एक दिन के अंदर ये वेरीफाई हो चुका है, अभी रिव्यूइंग में है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। अब चलो हम लोग इधर बैक आते हैं। यहाँ पे मैं बैक आ जाती हूँ। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये सारे जो चीज़ें हैं ना, अभी हम लोग क्या करेंगे, पहले आएंगे, ये अपना बाइनेंस प्रो मोड में ओपन हो चुका है, इसका मतलब समझेंगे। तो पहले हम लोग बैक आएंगे, ठीक है। और बैक आने के बाद चलिए हम लोग जान लेते हैं कि ये जो प्रो मोड होता है ये क्या होता है। हम लोगों ने प्रो मोड में तो ऑन कर लिए हैं। तो देखो गाइस, प्रो मोड में ऑन करने का फायदा ये हुआ ना कि हम लोगों को यहाँ पे वैलेट का ऑप्शन दिख रही है, फीचर का ऑप्शन दिख रही है, ट्रेड का दिख रही है। लेकिन उस टाइम हम लोग प्रो में यूज नहीं किए थे ना, तो अपना वैलेट का ऑप्शन नहीं दिख रहा था, ठीक है। वैलेट मतलब कि अगर हम लोग वैलेट पे यहाँ पे क्लिक करें ना, मैं अगर यहाँ पे वैलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूं तो यहाँ पे गाइस देखो, क्लिक करने के बाद जो है ना, अभी देखो यहाँ पे थोड़ा सा ना, यानी कि मैं यहाँ पे एक बार क्लिक करती हूँ यहाँ पे, ठीक है। चलो एक बार मैं ना इसको रिफ्रेश कर देती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा मेरा मोबाइल भी जो है ना वो हैंग कर रहा है, मेरे मोबाइल में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। तो मैं इसको क्या करती हूँ, एक बार रिफ्रेश करके आपको मैं बताती हूँ कि ये जो है ना वैलेट का क्या ऑप्शन मतलब होता है, ठीक है। तो देखो गाइज, अभी मैं रिफ्रेश कर चुकी हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ कि वैलेट का क्या मतलब है, ठीक है। तो आप लोग ना हमेशा अपना जो अकाउंट है ना binance वाला, इसको प्रो मोड में ही रहने देना, ठीक है, नहीं तो आपको कुछ नहीं समझ में आएगा, इसको ऑन कर देना, ठीक है। अब देखो प्रो मोड में ऑन करने का मतलब है ना कि आप लोग वैलेट पे क्लिक करोगे, अब आप लोग किसी भी क्रिप्टो में अगर आप लोग पैसे विड्रॉल करना चाहते हो ना, तो सारा पैसा जिसमें रिसीव होगा ना तो इसमें आपको दिखेगा, ठीक है। यानी कि कहीं आप लोग अर्निंग प्लेटफॉर्म ज्वाइन किए हो तो वहां से अगर आप लोग पैसा लेना चाहते हो ना तो यहाँ पे आपका पैसा रिसीव हो जाएगा, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आ गया। अब लेन देन कैसे करेंगे, क्रिप्टो का जो वैलेट एड्रेस लिंक है वो कैसे लेंगे, वो सारा लेने के लिए ना आपको सिंपली सा देखो यहाँ पे अगर मान लो कहीं से पैसे आपको मंगाना है, ठीक है, रिसीव करना है, तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे आप लोग स्पॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, ठीक है, और यहाँ पे आप लोग डिपॉजिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, ठीक है। अब जैसे क्लिक करोगे ना तो आप लोगों को जिस भी cryptocurrency में पैसे विड्रॉल करनी है, जैसे कि मान लो आपको यूएसडीटी में करनी है, बीटीसी में करनी है, ईटीएच में करना है, बीएनबी में करनी है, ट्रॉन में करनी है, जिसमें भी करनी है। जैसे मान लो मेरे को यूएसडीटी में करनी है तो मैं यूएसडीटी पे क्लिक करूंगी और यहाँ पे यूएसडीटी का जो चूज नेटवर्क है ना किसमें लेना है, जैसे कि टीआरएक्स ट्रॉन में लेना है तो ये वाला चूज करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अभी देखो गाइज यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि अभी जो है ना हम लोगों का यानी कि डिपॉजिट एड्रेस टेम्पोररी अनअवेलेबल, क्योंकि अभी अपना जो है ना यानी कि अपना अकाउंट अभी वेरीफाई नहीं हुआ है, ठीक है। अब जैसे अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा ना तब हम लोग पैसे को कहीं से विड्रॉल कर सकते हैं। लेकिन आप लोग अपना पैसा विड्रॉल करना चाहते हो तो आप लोग जैसे दूसरे क्रिप्टो में पैसा विड्रॉल करना चाहते हो, जैसे कोई अर्निंग प्लेटफॉर्म है और आप अपने उस अर्निंग प्लेटफॉर्म से ना डॉलर में पैसा अपने binance में लेना चाहते हो, तो आप लोग वहां पे ना ऑप्शन होगा कि जीमेल अकाउंट अपना डालो अपना क्रिप्टो वैलेट का। तो आपने जो binance पे जीमेल अकाउंट यूज किया था ना साइन अप करते टाइम, तो वो ये वाला जीमेल ना आप अपने उस अर्निंग प्लेटफॉर्म पे डाल के पैसे विड्रॉल कर लोगे तो यहाँ पे आपका पैसा आ जाएगा। और यहाँ से पैसे भी आप लोग विड्रॉल कर सकते हो, विड्रॉल now पे क्लिक करके बैंक में, पेटीएम में, जहां भी। इसका अगर वीडियो बोलोगे तो आ जाएगा।
आज हम लोग इस वीडियो में क्या सीखे कि अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करें, ठीक है। और यहाँ पे देखो नोटिफिकेशन भी आ चुका है, यहाँ पे लिखा है कि click your task center, complete task center and reward, ठीक है। तो ये जो नए नए लोग आते हैं ना यूजर, उनके लिए यहाँ पे टास्क का ऑप्शन दी जाती है, जिसमें कि फ्री में ना हम लोगों को मिलता है बहुत सारा यूएसडीटी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बीस डॉलर का यहाँ पे टास्क मिल रहा है, यहाँ पे तीस डॉलर का टास्क मिल रहा है, ठीक है। तो ये सारे पचास डॉलर का टास्क मिल रहा है। तो इस पे आप, आप लोगों को मैं वीडियो बाद में बना करके दूंगी। अभी आप लोग फिलहाल चौबीस घंटे ना वेट कर लेना, चौबीस से अड़तालीस घंटे, क्योंकि अभी अपना जो है ना वेरिफिकेशन जो है ना अकाउंट वेरिफिकेशन ये पेंडिंग में है। जैसे ये वेरीफाई हो जाएगा तो समझो आप लोग लेन देन कर सकते हो, ठीक है। तो ये था गाइज आज के इस वीडियो में कि कैसे आप अपने binance पे अकाउंट बना सकते हो, कैसे वेरीफाई कर सकते हो और कैसे अपने पैसे के लिए आप लोग अपना binance का अपना जो भी क्रिप्टो वैलेट एड्रेस है उसे कैसे कॉपी कर सकते हो, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बता दो, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए bye guys, take care, have a good day.